हैलो एब्रिवान आयम आयूशी शेमा वेलकम बैग तो यूट्यूब चैनल बंडल ओफ लार्निंग आज की वीडियो में हम बात करेंगी मैज के एक और इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट ग्रेटर दन लेजन एकवल्टू की ग्रेटर दन लेजन एकवल्टू का जो करेंट बच्छे को बीएर नंबर और स्मोलडरं का क्ंसेफ्ट अच्छे से आता हो क्रेटर दन लेजन का कॉंसेप्ट हमेशा बच्छों को सिखाया जाता है ्रोकोडव मैधर कि दृवा क्रोकोडाल मेथड क्या होता है यहां पर हम बच्चों को बताते हैं जो क्रोकोडाल है वो हमेशा उनी आपजेक्स को या उनी नंबर को खाता है जो की जादा होते है क्वांटिटी में या जो बड़ा नंबर होता है उसी को हमेशा क्रोकोडाल खाता है या फिर हम कह सकते हैं उसी साइड क्रोकोडल का माउथ ओपन होता है, जिस साइड में ज्यादा नंबर्स होते हैं या ज्यादा आपजेक्स होते हैं तो इस मैथड को हम कैसे करेंगे? हम बच्चे को सबसे पहले सिखाएंगे बच्चे की किसी भी फेवरेट थिंक्स के तुरू यहां पर आप बच्चे से बोलेंगे आपके एक हैंड में टू टॉ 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 फेवरेट थिंक्स के तुरू यह एक कॉंसे करवाएंगे तो बच्चा इजली इसको रिलेट कर पाएगा और बच्चे को पता होगा कि कौन से हैंड में ज्यादा टॉफी हैं तो जिस भी हैंड में ज्यादा टॉफी होंगी उसी साइट क्रोकोडाईल का माउथ ओपन होगा या फिर हम कह सकते हैं उन्ही टॉफी को क्रोकोडाईल खाएगा तो वो नंबर जो गोगा वो ग्रेटर नंबर होगा second method लेंगे वो हमारा होगा objects के दुरू आप बच्चे को objects के दुरू भी करवा सकते हैं objects के दुरू आपको क्या करवाना है आपको simply कोई भी objects यहाँ पे लेने जैसे बेर पास यहाँ पे fishes थे तो मैंने यहाँ पे fishes लेने यहाँ पे मैंने एक side में रखे 3 fishes और यहाँ पे रखे मैंने 2 fishes अब बच्चे को simply इनको देखके बताना है कि 3 fishes ज्यादा है यह तो यहाँ पे बच्चा easily इनको देखके बता सकता है कि 3 is greater than 2 यहाँ पे 3 fish ज्यादा है 2 से तो यहाँ फिर हम कह सकते हैं crocodile 3 fishes के side में अपना mouth open यहाँ पर मैं आपसे यह एक्टिविटी शेयर करूंगी जिसके थू मैंने फूरू को greater than less than equal to का concept समझाया था तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ एक्टिविटी जो मैंने पूरू के लिए बनाई थी जो मैंने पूरू के लिए बनाई थी इसमें हमें कैसे करना है हमने यहाँ पे numbers select करने है और यहाँ पे crocodile बना हुआ है जिसको हम move कर सकते हैं किसी भी direction के अंदर और यहाँ पे अगें दूसरे number बने हुए तो हमें इन दोनों numbers के बिच में comparison करवाना है और यहाँ पे crocodile के mouth को move करना है तो first जैसे हम करवाएंगे इस नंबर इस 55 तो विच नंबर इस ग्रेटर 76 और 55 76 जा बीगर नंबर तो हमेशा क्रोकोड़ल कौन से नंबर को इट करता है बिगर नंबर को तो यहाँ पे 76 बिगर नंबर है और 55 स्मॉल नंबर है तो यहाँ पे किस नंबर को खाएगा क्रोकोड़ल 76 को इसलिए हमने क्रोकोड़ल का mouth move कर दिया है 76 कि से नंबर सो हम क्या क्या सकते है 76 इस ग्रेटर देन 55 55 सो नाव नेक्स नंबर इस 43 and 66 नाव तैल में विच नंबर इस ग्रेटर 43 इस इस किसका साइन है लेस देन का 43 इस लेस देन 66 ओके नाव यह नेक्स नंबर इस 66 इस 66 हम कौन एक वरस्टू के लिए हम क्या करेंगे इसको state खड़ा करेंगे ग्रेटर देन का साइन है तो इस एक्टिविटी के थूरू सरफ ग्रेटर देन की एक्सराइज हमने करवाई है अब से पहले पिच्चस से ही स्टार्टिंग करने होती हमें तो यहां पर जैसे आप देख सकते हैं 5 जग है तो यहां पर हम लिखतेंगे 5 यहां पर 3 जग तो यहां पर लिखतेंगे 3 फिर हमें बच्चे से यहां पर साइन पुट करवाना है तो इन पिच्चस को देखके बच्चा इसली साइन पुट कर सकता है कि 5 जो जग है वो ज़ादा है और यहां पर यह थ्री जग कम है तो यहां पर यह sign put हो जाएगा इस तरीके से क्यूंकि crocodile हमेशा जो ज़्यादा objects होते हैं उन्हें की side अपना mouth open करता है next हम देखें यह हैं कुछ और pictures जैसे यहां पर 123456789 तो यहां पर हमें लिखना है 9 और इस side में 12345678 अब इन objects को देखके बच्चा easily बता सकता है कि यह number big है और यह वाला number small है तो crocodile हमेशा बड़े की side में ही अपना mouth open करता है तो यहां पर यह open कर देगा इस side में साथे साथ हमें यहां पर बच्चे से practice भी करवाने हैं लाइक बच्चा इस तरीके से बोले 9 is greater than 8 next हम देखें example 1234567 यहां पर हो जाएगा 7 objects यहां पर हो जाएंगे 3 objects 7 is greater than 3 next हम देखेंगे count right and put the sign of less than यहां पर हमें less than का sign पुट करवाना है अब यहां पर मैं आपको suggest करना चाहूँगे स्टार्टिक में आप सारे exercise mix करके माद दीजें यहां कि greater than और less than एक ही worksheet में मत दीजें दोनों को अलग लग दीजें ताकि बच्चे को यह जो sign हम यूज कर रहे हैं इन sign की भी अच्छे से knowledge हो सके बच्चे को पताओ कि कौन सा sign greater than है का है और कौन सा sign जो है वो less than का है अगें हमें pictures के तुरू ही यहां पर करवाना है 1,2,3,4 pictures हैं यहां पर और यहां पर है 6 अब क्या करना है हमें देखना है कि crocodile अपना mouth कि side open करेगा तो यह 6 यह number जादा है तो crocodile हमेशा बड़े number की side में अपना mouth open करता है तो इस तरीके से यह open किया और साथी सथ हमें क्या बोल 5 bags है इस side में है हमारे 7 अगें 7 के side में crocodile अपना mouth open करेगा यह हो गया और यहां पर हम कैसे बोलेंगे इसको 5 is less than 7 तो इस तरीके से भी बच्चे से practice करवाने है यह थी हमारे जो छोटे numbers होते हैं उनके लिए जहां पर हम pictures के तुरू बच्चे से करवा सकते हैं बार जब हम bigger number की बात करते हैं बड़े numbers की बात करते हैं तो वहां पर हमें इन pictures के थूरू नहीं करवाएंगे हम directly number लिखे हुई यह वरक्षिस करवाएंगे तो यहां पर देख सकते हैं next है हमारा put the correct sign greater than or less than or equal to in the box अब यहां पर कुछ numbers लिखे हुए जिन में हमें यह sign put करना है तो first हम ब बड़े numbers को करने के लिए जरूरी है बच्चे को bigger number और smaller number का concept भी आना अगर बच्चे को bigger number और small number को identify करने में कोई problem नहीं है तो बच्चा greater than or less than का concept भी अच्छे से कर सकता है तो यहां पर हम देखेंगे यह number है 28 यह number है 16 तो 28 bigger number है यह 16 small number है तो crocodile हमेशा bigger number की side अपना mouth open करेगा तो 28 is greater than 16 next number is 3 and 45 तो यहां पर 45 bigger number है तो mouth अपना open करेगा इस side में तो हम कह सकते हैं 3 is less than 45 next is 37 and 50 तो यहां पर 50 bigger number है mouth इस side में open होगा now 37 is less than 50 तो इस तरीके से भी आप बच्चे से practice करवाए ताकि बच्चे को जो sign का जो confusion होता है वो confusion नहीं रहेगा next number is 16 and 16 दोनों number बराबर है तो हम यहां पर put करेंगे equal to का sign next number के हम बात करें यहां पर next number है हमारा 13 and 15 तो यहां पर 15 bigger number है mouth इस side में open होगा और हम बोलेंगे इसको 13 is less than 15 39 और 39 दोनों number equal है 22 और 16 में से 22 बिग है 22 इस ग्रेटर देन 16 48 और 38 में से 48 बिगर है तो 48 इस ग्रेटर देन 38 तो इस तरह हम बच्चे को यह exercise करवाएंगे जिसके तूँ जो बच्चे का जो greater than और less than का concept है वो clear होगा so I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया हो अगर वीडियो पसंद आया तो comment करके जरूर बताएएगा आपको वीडियो कैसा लगा चैनल को subscribe करना मत भूलेगा thank you so much